हलो दोस्तों स्मार्ट एजूकेशन जीडियार में आपका स्वागत है I am HR कुस्वा है शेकरिंड स्कूल टीचर I am going to explain your lesson first flight मेरी पहली उडान ये first flight lesson है और आज मैं इसको explain करने जा रहा हूं इसके पहले हमने इसको पुरा पढ़ लिया है पुरा टेक्स समझ लिया है अब इसके question answer explanation है तो आप इनको बड़े ध्यान से देख लीजेगा ताकि परिक्षाम है आसानी हो बहुत ही सरल तरीके से बहुत छोटे-छोटे answer बनाने की मैंने कोसिस की है ताकि आपको बिल्कुल भी difficulties नहुत आए पन समय बरबाद ना करते हुए जल्दी से कर लेते हैbrar इस फफ्रस फ्लाइट जैसा की नाम से इस फर्स्ट है फ़र्स फ्लाइट लाएमॉब फिले हार डे यह इसके बिलेखक है य excess इनको पता होना चैहे अब first flight भाई किसकी first flight है two stories एबाउट flying lesson से लिया गया है जिसमें दो थी एक ती first flight वे दूसरा था black airplane दोनों उडान से सम्भण देता है तो यहां पर जो पकशी है इस ये इसको बोलते हैं सीगुल ठीक है इसको सीगुल बोलते हैं और इसका नाम रखा था उन्होंने स्रिली इसका स्रिली नाम रख दिया था मालो पर एक शाम में आ जाए को उसका क्या नाम था तब उन्हें बता देंगा उसका नाम स्रिली था और दूसरे नमर पर यह है, एक aeroplane की उराओं है को पराना, इसका नाम है old dacota, तो यह two stories about flying, दो stories है, हम दोनों के कौशन अशर कर लेते हैं, पहले एक करेंगे फिर दूसरी के करेंगे, यह summary दी और summary के बाद अब हम करते हैं, «かौशन अशर», जोकि मैंने जब पूरा सम्जा दिया है तो समदी क्या विशक्ता नहीं है ठीक है अब यहां से देखते हैं वाय वाज दा यंग सीगुल अफरेड टू फ्लाइ जो यंग सीगुल थी वो उड़ने से क्यों डर रही थी क्या आपको लगता है कि सारे पक्षे अपनी पहली उलान भरने में डरते हैं और क्या सारे पक्षे अन पक्षें की तरह डर पोक भी होते हैं और क्या आपको लगता है कि जो मनुश्य का बेबी है वह भी उड़ान भरने में उसे भी चुनोती पूर लगता है यह भी तो इसको आपको समझना है अंसर है उसे लगता है कि उसकी जे पंख है वो उसे सपोर्ट नहीं करेंगे मुझे लगता है कि सारे जो यंग वर्ट्स होते हैं जो अपनी पहली फ्लाइट करते हैं तुन्हें सभी को डर तो लगता ही लगता है फिर अगला है इसी का है इसी परकार मनुश्यों के जो बच्चे होते हैं वह भी जब अपनी पहला कदम बढ़ाते हैं कोई भी काम करने के लिए तो उन्हें भी डर लगता है वो भी नर्वश होते हैं उन्हें भी डर लगता है यह इस लेशन में है जो भोजन का साइड है मतलब भोजन के जो साइड है मतलब वो द्रश्च है भोजन का जहां उसकी मां मचली को चीर फाड़ करके भोजन कर रही है उस परकार का द्रश्च उसे किस परकार पागल बना रहा है ऐसी कौन सी चीज है जिसने जो young Seagull है इसको मजबूर कर दिया अंतताht उड़ने के लिए ऐसी कौन सी बात है जिसने young Seagull को अंतताह उड़ने के लिए विवस्द कर दिया या मजबूर कर दिया तुभां देखते हैं वो कौन सी चीज है तूँ देखो यंग सीगल वाज अफरिट टू फ्लाई एंड एक्टिंग लाइक अ कावर्ड वो डरबू की तरह एक्टिंग कर रहा था उसके परिबार ने उसे अकिला छोड़ दिया यह है बताने के लिए कि भाई वह अपना भूजन खुद लेगी जब से वह भूखा मरने लगा यह गौट सो मेडन बाइद विच कंपेल्ड हम तो फाइनली फ्लाई और जब उसे अकिला छोड़ दिया तो वह अपना जब भूख से तरपने लगा और जब उसकी मा मचली खा रही थे तो इस साइट ने उस दरश ने उसे पागल बना दिया औ और उस वजए से वह अंतता उड़ने के लिए विवश हो गया इस दरश ने उसे उड़ने के लिए मजबूर कर दिया तीक है एक बार हम फटा फट पड़ दे रहे हैं इसका भी स्क्रीन शॉट लिग लिख लिजिए दा यंग सीगल वाज हैजिटन तो फ्लाई एंड वो क्यों उस पर ताना मार रहे थे यहां वहां की बाता कर रहे थे उसके बारे में और वो क्यों बला रहे थे why didn't the seagull father and mother threaten him and casual him to fly why did the seagull's father मता जी और पता जी ने क्यों उसे बुलाया और उसे धमगाया उडने के लिए और उसकी प्रशन सावी के उडने के लिए ऐसा क्यों किया उनोंने ठीक है the young seagull was scared of his first flight he could not gather courage to fly the young seagull was scared of his first flight he could not gather courage to fly the seagull's father and mother taunted him and threatened him seagulls के मता पता ने उसे डाटा कमेंट्स पास किये let it starve if he did not try और वो नोंने कहा कि भूके मरोगे अगर तुमने उडना प्रारम्भ नहीं किया they knew if he did not fly he would starve to death वो जानते थे कि अगर उसने उडना नहीं सुरू किया तो वह है भूक से मर जाएगी they did all this because they wanted him to live और उन्होंने इसलिए यह किया क्योंकि वह उसे जीवित रखना चाहते थे तो एक बार और उसे पढ़ते पढ़ लेते हैं the young seagull was scared of his first flight he could not gather courage to fly the seagull's father and mother taunt him and threatened him to let it starve if he did not try they knew if he did not fly he would starve to death they did all this because they wanted him to live last question question number four and last question have you ever had a similar experience where your parents encourage you to do something that you were too scared to try to discuss in this paragraph the pairs of groups क्या आपके जीवन में भी ऐसा कभी अनुवा हुआ है आपको कि जब आप कोई काम करना चाहें और आप हैजिटेंट हो रहे हैं आपके मातापत आपको साहस बंदा रहे हों कि हाँ हाँ करो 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 मेरे पिताची ने मुझे बाइक दी थी वनों मुझे सीट पे बैठने का कहा और कहा कि ज़्यादा ज़्यादा तुम सामने देखो परन तुम मुझे यह डर था कि कहीं मुझ छोड़ना दे और मुझे चोट लग जाएगी दे कैप्ट इनकरेजिंग में वो मुझे इनकरेज करते रहे मेरा शाहस बंदाते रहे उन्होंने कहा कि हम तुमारे पीछे आ रहे हैं आई वाज बिट स्केर्ड एंड सेंग की इन दा बिगनिंग शुरुआत में मैं थोड़ा सा डरा हुआ था और मुझे आत्म विश्वास आ गया और मैं बाइसिकल को कंट्रोल करना सीख गया चलो ठीक है अगले लेसन में हम पढ़ेंगे अब लैक एरो प्लैन इनके कॉश्चन अंसर आप कर लीजेगा थैंक यू बरी मिच क्लास मोर एक बार समझा देंगे